नमस्कार, मंगल बाल Online Class में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास 7th विषय गणित, अध्याय 1 पूर्णांक, उसमें प्रश्नावली 1.3। पिछली क्लास में हमने 1 से 5 प्रश्न किए थे, आज हम 6 से 9 प्रश्न करेंगे। प्रश्न संख्या 6, किसी हिमीकरण प्रक्रिया में कमरे का तापमान को 40 डिग्री सेंटीग्रेड से 5 डिग्री सेंटीग्रेड प्रति घंटे की दर से कम करने की आवश्यकता है। इस प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा? अर्थात कमरे का आरंभिक तापमान कितना है? 40 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हमने लिख दिया कमरे का आरंभिक तापमान 40 डिग्री। प्रति घंटा तापमान कितना कम हो रहा है? 5 डिग्री सेंटीग्रेड। तो 10 घंटे बाद तापमान कितना कम होगा? 5 गुणा 10, 5 डिग्री सेंटीग्रेड गुणा 10 यानी कि 50 डिग्री सेंटीग्रेड। अब 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा? आरंभिक तापमान कमरे का 40 डिग्री सेंटीग्रेड था, 10 घंटे बाद तापमान कम हुआ है 50 डिग्री सेंटीग्रेड। इन दोनों का हम अंतर ज्ञात कर देंगे। 40 डिग्री सेंटीग्रेड माइनस 50 डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि माइनस के 10 डिग्री सेंटीग्रेड। माइनस इसलिए क्योंकि 50 माइनस के हैं और जो संख्या बड़ी होती है और जिस बड़ी के आगे जो चिन्ह होता है वही रहता है। चलो अगला क्वेश्चन सातवां, 10 प्रश्नों वाले एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए 5 अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं एवं प्रयत्न नहीं किए गए प्रश्नों के लिए 0 अंक दिया जाता है। 10 प्रश्नों का एक क्लास टेस्ट हो रहा है जिसमें अगर सही उत्तर करोगे तो एक प्रश्न के 5 अंक दिए जाते हैं और गलत उत्तर करोगे तो माइनस दो अंक दिए जाते हैं। चलो उसमें एक पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मोहन 4 प्रश्नों का सही और 6 प्रश्नों का गलत उत्तर देता है, उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं? तो मोहन 4 प्रश्नों का उत्तर सही दे रहा है, तो सही प्रश्नों के उत्तर के लिए हमें कितने अंक दिए जा रहे हैं? 5 अंक दिए जा रहे हैं।
तो मोहन को चार सही उत्तरों के लिए पाँच गुणा चार बीस अंक मिल गए। गलत उत्तर के लिए हमें माइनस दो अंक दिए जा रहे हैं। तो मोहन ने छः गलत उत्तरों के लिए उसको अंक प्राप्त हुए हैं माइनस दो गुणा छः यानी कि माइनस के बारह। अब मोहन को कुल कितने अंक प्राप्त हुए हैं? तो सही के लिए बीस प्लस गलत के लिए माइनस के बारह, ये प्लस का और एक ये माइनस, प्लस माइनस माइनस, तो बीस माइनस बारह यानी कि आठ अंक प्राप्त हुए। चलो इसी का एक दूसरा और करते हैं। रेशमा के पांच उत्तर सही है और पांच उत्तर गलत है, उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं? तो हमें ध्यान है कि सही उत्तर के लिए हमें पांच अंक दिए जा रहे हैं, तो रेशमा ने पांच प्रश्नों के सही उत्तर दिए तो पाँच गुणा पाँच यानी कि पच्चीस अंक उसे प्राप्त हो गए हैं। गलत उत्तर के लिए हमें माइनस दो अंक दिए जा रहे हैं, तो रेशमा ने पांच ही गलत उत्तर दिए तो माइनस दो गुणा पाँच यानी कि माइनस के दस प्राप्त हो गए। अब रेशमा द्वारा कुल कितने अंक प्राप्त हैं? सही के लिए उसको पच्चीस प्लस गलत के लिए माइनस के दस, प्लस माइनस यहाँ पर माइनस हो गया, पच्चीस माइनस दस यानी कि पंद्रह अंक प्राप्त हुए। इसी का एक और देख लेते हैं। हीना ने कुल सात प्रश्न किए, उनमें से दो का उत्तर सही और पांच का उत्तर गलत दिया है, तो उसे कितने अंक प्राप्त हुए हैं? सही के लिए अपने को ध्यान ही है पांच अंक दिए जा रहे हैं। हीना ने दो प्रश्न सही किए, दो गुणा पाँच दस अंक प्राप्त हो गए। और गलत के लिए माइनस के दो अंक दिए जा रहे हैं, हीना ने पांच गलत उत्तर दिए, माइनस दो गुणा पाँच यानी कि माइनस के दस। अब हीना को कुल कितने अंक प्राप्त हुए हैं? दस अंक सही के लिए प्राप्त हुए हैं प्लस माइनस के दस अंक गलत के लिए प्राप्त हुए, प्लस माइनस माइनस होता है, दस माइनस दस यानी कि जीरो अंक प्राप्त हुआ है। चलो अगला क्वेश्चन एक और देखते हैं। प्रश्न संख्या आठ, एक सीमेंट कंपनी को सफ़ेद सीमेंट बेचने पर आठ रुपये प्रति बोरी की दर से लाभ प्राप्त होता है। सफ़ेद सीमेंट बेचने पे उसको आठ रुपये प्रति बोरी की दर से लाभ प्राप्त हो रहा है।
और स्लेटी यानी कि ग्रे रंग की सीमेंट बेचने पर पाँच रुपये प्रति बोरी की दर से हानि होती है। तो चलो ये उसमें एक कंपनी द्वारा कितनी बोरियाँ बेची जा रही है और कितना लाभ हो रहा है और कितनी हानि हो रही है वो हमें ज्ञात करना है। किसी महीने में वह कंपनी तीन हज़ार बोरियाँ सफ़ेद सीमेंट की और पाँच हज़ार बोरियाँ स्लेटी सीमेंट की बेचती है। उसका लाभ अथवा हानि क्या है वह हमें ज्ञात करना है। सफ़ेद सीमेंट की बोरी पर हमें आठ रुपये लाभ होता है और स्लेटी सीमेंट की बोरी पर हमें पाँच रुपये की हानि हो रही है। तीन हज़ार बोरियाँ किसकी हैं? सफ़ेद सीमेंट की है, तो हमें लाभ प्राप्त होगा। तीन हज़ार गुणा आठ यानी कि चौबीस हज़ार रुपये का लाभ प्राप्त हो गया। पाँच हज़ार बोरियाँ किसकी है? स्लेटी सीमेंट की। स्लेटी पे हमें हानि हो रही है पाँच रुपये की, तो पाँच हज़ार गुणा पाँच यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये। अब आपको इसमें हानि ज़्यादा हो रही है, कितनी ज़्यादा हो रही है वह हम ज्ञात करेंगे। हानि हो रही है पच्चीस हज़ार की और लाभ हो रहा है चौबीस हज़ार का, तो पच्चीस हज़ार माइनस चौबीस हज़ार हानि हो रही है एक हज़ार रुपये की। चलो इसी प्रकार इसका एक और करते हैं। यदि बेची गई स्लेटी सीमेंट की बोरियों की संख्या छः हज़ार चार सौ है तो कंपनी को सफ़ेद सीमेंट की कितनी बोरियां बेचनी चाहिए कि ताकि उसे न तो लाभ हो और न ही हानि हो। अब स्लेटी सीमेंट पे उसको हानि होती है तो छः हज़ार चार सौ स्लेटी सीमेंट की बोरियों पर उसे कितनी हानि हो रही है वो हम ज्ञात करेंगे। छः हज़ार चार सौ गुणा पाँच यानी कि बत्तीस हज़ार रुपये की उसे हानि हो रही है। अब न लाभ हो और न हानि हो, इसके लिए उसको सफ़ेद सीमेंट की कितनी बोरियां बेचनी पड़ेगी। अतः बेची गई सफ़ेद सीमेंट की बोरियों की संख्या, हानि कितनी हो रही है स्लेटी पे बत्तीस हज़ार भाग आठ, क्योंकि सफ़ेद सीमेंट की एक बोरी पे आठ रुपये का लाभ होता है तो आठ का हम भाग दे देंगे। चार हज़ार बोरियां बेचने पर ना तो लाभ होगा और ना ही हानि होगी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित को सत्य कथन में परिवर्तित करने के लिए रिक्त स्थान को एक पूर्णांक से प्रतिस्थापित कीजिए। इसी का ए दे रखा है माइनस के तीन गुणा, फिर यहाँ पर रिक्त स्थान है और बराबर के उधर सत्ताईस, वह भी प्लस के। माइनस के तीन को हम किससे गुणा करें कि प्लस के सत्ताईस प्राप्त हो जाए, तो सत्ताईस सत्ताईस भाग माइनस तीन, तीन का भाग सत्ताईस में कितनी बार जा रहा है? नौ बार। ये एक माइनस है तो यहाँ पर भी माइनस लगा दिया, तो यानी कि माइनस नौ से माइनस तीन को गुणा करेंगे तो प्लस के सत्ताईस प्राप्त होंगे। इसी प्रकार इसका बी पाँच गुणा उसके बाद में रिक्त स्थान है और माइनस के पैंतीस दे रखे हैं। पाँच को हम किससे गुणा करें कि माइनस के पैंतीस हो जाए, तो यहाँ पर माइनस के पैंतीस भाग पाँच, पाँच का भाग सात पैंतीस में कितनी बार जा रहा है? माइनस सात बार, यानी कि माइनस सात से हम गुणा करेंगे पाँच को तो माइनस के पैंतीस प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार सी रिक्त स्थान आपको पहले दे रखा है और फिर लिखा हुआ है गुणा में माइनस के आठ बराबर के उधर माइनस के छप्पन। अब माइनस के छप्पन हमें प्राप्त करने हैं और माइनस आठ को हम किससे गुणा करेंगे, तो यहाँ पर माइनस के छप्पन बट्टे माइनस के आठ, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, आठ का भाग छप्पन में सात बार जा रहा है, यानी कि माइनस के आठ को हम सात से गुणा करें तो माइनस के छप्पन प्राप्त होते हैं। इसी डी रिक्त स्थान आपको दे रखा है और गुणे में माइनस के बारह लिखे हुए हैं और बराबर के उधर एक सौ बत्तीस लिखे हुए, यानी कि माइनस के बारह को किससे गुणा करें कि प्लस के एक सौ बत्तीस प्राप्त हो जाए। एक सौ बत्तीस बट्टे माइनस के बारह, बारह का भाग एक सौ बत्तीस में माइनस ग्यारह बार, माइनस बारह को माइनस ग्यारह से गुणा करने पे प्लस के एक सौ बत्तीस प्राप्त होते हैं। धन्यवाद।